जय जीवदानी। सूर्य को आत्मा का कारक, आपकी प्रगति का कारक, आपके स्वाभिमान, अभिमान, घमंड, गुरूर और साथ साथ में अहुदे का कारक, आपके शरीर में हड्डियों, आँखों, स्कल, स्पाइन, दांत और आपका आत्म तत्व, आपके पिता, आपकी नौकरी, आपका अहदा, इन सब का कारक माना गया है। बहुत महत्व रखता है सूर्य जब वो कोई नक्षत्र बदल लेता है। सहसा लोग ऐसा कहते हैं कि अगर नक्षत्र नहीं देखा जाए तो सूर्य मिथुन राशि में ऐसा कहने पर एक ही प्रकार का प्रेडिक्शन देना शुरू कर देते हैं। लेकिन याद रखें कि अगर मिथुन राशि में फेवरेबल नक्षत्र नहीं मिला सूर्य को तो वो अपने चमत्कार नहीं दिखा पाएगा या कम दिखा पाएगा, क्योंकि मिथुन राशि बुध की राशि, सूर्य के मित्र की राशि है, इसलिए वो अपना आत्म तत्व वहाँ नहीं छोड़ेगा। और बुध तत्व के लोगों को जितनी सहायता करनी है, बुध के जिस भाव को किसी की भी कुंडली में जो सहायता करनी है वो देकर रहेगा। लेकिन अगर वो खुद राहु के नक्षत्र आर्द्रा से जूझ रहा होगा तो उसकी सहायता की मिकदार जो है वो कम हो जाएगी, क्योंकि सूर्य को राहु के साथ मिलकर ग्रहण योग लग जाता है। यहाँ पर सूर्य राहु के साथ नहीं है, फिर भी राहु के नक्षत्र आर्द्रा में 22 जून को शाम पाँच बज के सैंतालीस मिनट पर प्रवेश कर रहे हैं, जहां पर विराजमान रहेंगे वो 6 जुलाई तक। फिर उसके बाद सूर्य पुनर्वसु नक्षत्र गुरु के नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे, जहां पर वो अपना पूरा जलवा दिखा पाएंगे। तो मैं Kaamini Khanna, beauty with astrology की फाउंडर, आप सभी के साथ आपका अभिवादन करते हुए बता रही हूं आप सभी को मेष से लेकर मीन राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा सूर्य के आर्द्रा नक्षत्र में जाने का। सबसे पहले ये जान लीजिए कि आर्द्रा नक्षत्र है क्या आखिर। आर्द्रा नक्षत्र छठा नक्षत्र है, उसके स्वामी राहु हैं, देवता रुद्र है, राशि स्वामी क्योंकि मिथुन राशि में आता है तो बुध है, और ये मिथुन राशि में 6.40 डिग्री से शुरू होकर 20 डिग्री तक रहता है। इसका जो चिन्ह है वो आंसू की बूंद है। इसको अगर आप शब्दतः लेना चाहें तो इसका जो चिन्ह है वो नमी है, आर्द्रता है। किसी भी नमी को, किसी भी वेट चीज़ को या किसी भी आर्द्रता को, जैसे दिल भी पसीज जाए या किसी की जीवन में ऐसी घटनाएं हो जाए, क्योंकि वो राहु के नक्षत्र में पैदा हुआ था, जिससे उसके आंखों में नमी रहे, तो ये इसका चिन्ह है। वैसे ऐसा समझने की कोई ज़रूरत नहीं है कि राहु का नक्षत्र सभी राशि वालों को नहीं सुहाता है, क्योंकि राहु बुध का, शुक्र का और शनि का परम मित्र है। इस वजह से बुध की राशियां, शुक्र की राशियां और शनि की राशियां ये सब राहु के मित्रगण में आती हैं। तो चलिए हम बात करते हैं मेष से लेके मीन राशि पर क्या प्रभाव पड़ रहा है सूर्य का आराधना नक्षत्र में जाने पर। surya ke upaay इस वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगी। वैसे मैं कई बार आपको surya ke upaay बता चुकी हूँ और उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देती हूँ, वो ज़रूर देखिएगा। सूर्य के उपायों में उसके बारह नामों का जाप और साथ में गायत्री मंत्र का जाप, इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक देती हूँ। वो मेरे द्वारा बोले हुए, मेरे द्वारा गाए हुए हैं, जो कि मेरे ही चैनल कामिनी खन्ना म्यूज़िक से हैं, तो आप उनको सुन भर सकते हैं और सुनने मात्र से भी उसका असर आप पर होगा। जिन लोगों के लिए सूर्य कारक है उन लोगों को सूर्य ke upaay करने चाहिए, लेकिन जिन लोगों के लिए सूर्य कारक नहीं है उन लोगों को सूर्य ke upaay नहीं करने चाहिए, जैसे वृषभ राशि, तुला राशि और साथ-साथ में मकर राशि और कुंभ राशि, इन लोगों के लिए सूर्य कारक नहीं बनते, तो आप कृपया सूर्य ke upaay मत कीजिए। आइए अब हम जानते हैं संक्षेप में मेष से लेके मीन राशि पर क्या असर होगा जब सूर्य आर्द्रा नक्षत्र में जाकर एक प्रकार का ग्रहण योग बनाएंगे। मेष राशि, सूर्य पंचम भाव के स्वामी होते हैं। मिथुन राशि में जाकर आर्द्रा नक्षत्र में जब पहुंचेंगे तो मानसिक बल में कमी लग सकती है, इसलिए गायत्री के जप करना और सूर्य के बारह नाम बोलना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। आपके बल को बढ़ाने के लिए आप सूर्य को जल चढ़ाते रहिए। बच्चों से उलझना, अपना अध्ययन मार्ग प्रशस्त करने के लिए और अपनी नौकरी पेशा जिंदगी के लिए या नेतागिरी अभिनेतागिरी के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। वृषभ राशि, सूर्य आपके चतुर्थ भाव के स्वामी बनते हैं और द्वितीय भाव में बैठकर आर्द्रा नक्षत्र में जाते हैं, तो आपको अपने संचित धन को लुटाना नहीं है। माता की तबीयत का ध्यान रखना है, घर की व्यवस्था और अपने हार्ट का ध्यान रखना है। किसी भी प्रकार से स्ट्रेस लेने की परिवार की वजह से ज़रूरत नहीं। कम बोलें, स्पेस बनाएं, ये इसका अति उत्तम उपाय है। और साथ-साथ में आपको सूर्य को जल चढ़ाना वर्जित है, तो आप एक काम करें, आप सूर्य की रोशनी में बैठकर ओम महालक्ष्मी नमः के जाप करते रहें या शिव जी के कोई भी जाप करते रहें, जिससे आपको आनंद मिलेगा। मिथुन राशि, आपके लग्न में बैठे हुए सूर्य जब आराधना नक्षत्र में जाएंगे आपको हर प्रकार से वो फेवर करते ही रहेंगे, क्योंकि आराधना नक्षत्र आपके लिए पॉजिटिव है और सूर्य जो है उनके लिए आराधना नक्षत्र पॉजिटिव नहीं है। तो इसमें आपके छोटे भाई बहनों के साथ मनमुटाव ना हो, इसलिए उनसे स्पेस दीजिए, थोड़े दिन अवॉइड कीजिए ज़्यादा बात करना या किसी भी झंझट में पड़ना। पराक्रम उत्साह आपका कम हो सकता है, इसलिए आप सूर्य की रोशनी में बैठ के गायत्री के जप या उसके बारह नामों का जाप कर सकते हैं। कर्क राशि, आपके लिए सूर्य द्वितीय भाव के स्वामी होते हैं। द्वादश भाव में जब आराधना नक्षत्र में जाते हैं तो प्रेमी से संबंध बिगड़ जाते हैं या आपके खर्चों की आपको टेंशन होती है या विदेश रिलेटेड कामों की आपको टेंशन होती है। ऐसे में परिवार से सपोर्ट या कम बोलकर अपना बनाना लोगों को प्यार से, ये ज़रूरी रहेगा। आप सूर्य के सभी उपाय कर सकते हैं, गायत्री के जप बारह नाम भी बोल सकते हैं, आदित्य हृदय स्तोत्र पाठ भी कर सकते हैं। सिंह राशि, सिंह राशि की तो लग्नेश होते हैं सूर्य और वो लाभ भाव में बैठकर बहुत अच्छी स्थिति में थे। अब आराधना नक्षत्र में थोड़ा बेचैन हो सकते हैं। आप लोगों के लिए सूर्य के जितने भी उपाय हैं, सूर्य को जल चढ़ाना, गायत्री बोलना, बारह नाम बोलना, आदित्य हृदय स्तोत्र पाठ करना, ये सब आप कर सकते हैं। और जब तक वो आराधना नक्षत्र में है तब तक केसेस विवाद में उलझे नहीं, अपने पैसे को संभाल के रखें। कन्या राशि, सूर्य के दशम भाव में बैठकर आराधना नक्षत्र में जाने का मतलब है आपको सरकारी दरबारी कामों में व्यत्यय या उनके साथ कोई मचमच ना हो या आपको कोई गलत लोग ना टकरें, इस बात का भी ध्यान रखना है। स्पेकुलेशन में ना पड़े इस दौरान। और कोई भी काम करना है, नेतागिरी, अभिनेतागिरी, या आपके आवेदन भरने हैं गवर्नमेंट रिलेटेड, या आपको नौकरी चाहिए, इंक्रीमेंट चाहिए, तो अभी थोड़ा रुक जाएं। प्रेम संबंधों में भी संभल के बात करें और बेस्ट उपाय है कि सूर्य के बारह नाम या सूर्य को जल चढ़ाएं। तुला राशि, आपके लिए सूर्य कारक नहीं, फिर भी सूर्य जो भाग्य भाव में बैठे वो आपके लाभ भाव के स्वामी हैं, तो आपको हर तरह से फायदा दे रहे थे। अब बीच में वो राहु के नक्षत्र में आके आपको ज़्यादा बेचैनी नहीं देते, क्योंकि राहु का नक्षत्र आपका मित्र का नक्षत्र है। और साथ साथ में ये भी ध्यान रखें, आपको सिर्फ केसेस और विवाद में नहीं उलझना है और जितने काम आ रहे हैं उनको सहर्ष लेते जाइए, किसी को मना मत करिए, अपने बड़े भाई बहनों के साथ झगड़े मत करिए। यात्रा पर निकलें तो अपनी दवाइयाँ, खाना पीना साथ लेकर चलें। वृश्चिक राशि, अष्टम भाव में बैठे सूर्य आपके दशम भाव के स्वामी हैं। आराधना नक्षत्र में जब जाते हैं तो आपको बेचैनी हो सकती है अपनी भ्रम भ्रमों से लेकर के आपने कुछ सोच लिया, शंका कर ली, संशय कर लिया और इस बात से आप डरे हुए हैं, मेरी नौकरी चली जाएगी या मैं इन्वेस्टमेंट करूं कि ना करूं, या ससुराल पक्ष से डर या उनके साथ अनबन, इन सब बातों से बचें और साथ-साथ सरकारी दरबारी काम संभल कर करें। कोई भी इन्वेस्टमेंट अभी करने की ज़रूरत नहीं है। पिता की तबीयत का ध्यान रखें। धनु राशि, सप्तम भाव में बैठे सूर्य वैसे ही नीच के हो जाते हैं, भाग्य भाव के स्वामी हैं वो आपके, तो जो काम हो रहा था पहले उसमें थोड़ा व्यत्यय आए तो घबराए नहीं। एक एक कॉल इंपॉर्टेंट है आपकी जब तक सूर्य मिथुन राशि में बैठा हुआ है, और जैसे ही सूर्य पुनर्वसु नक्षत्र में जाएगा आपको बहुत ज़्यादा ऑफर्स आने वाली हैं शादी की और काम की, तब आप पीछे नहीं हटिएगा और काम लीजिएगा। फिलहाल आपको मैं बता दूं कि जो काम मिल रहे हैं उनको एक्सेप्ट कीजिए और यात्रा पर जाना है तो यात्रा पर जाइए, लेकिन दवाइयाँ खाना पीना साथ लेकर जाएं। विवाह के योग आ रहे हैं तो किसी के साथ मचमच मत करें, शांति से, नहीं पसंद आता तो हाँ या ना प्यार से बोलिए, कुछ उलझना। मकर राशि, आपके षष्ठ भाव में बैठे सूर्य आपको फायदा दे रहे थे, लेकिन तबीयत संभालने की बहुत ज़रूरत है। अब अब आपको भ्रम पैदा होना, शंकाएं पैदा होना, मानसिक बेचैनी, पेट खराब, नींद ना आना, ये सब प्रॉब्लम अगर होती है तो आपको अपनी दवाइयाँ और डायग्नोस वगैरह कराने की ज़रूरत पड़ सकती है। याद रखें कि आपको अपने ससुराल पक्ष के साथ बेचैनी नहीं करनी अगर उनके साथ कोई बिजनेस करते हैं और आपके कोई काम ऐसे हो रहे हैं जिसमें व्यवसाय आपका बढ़ रहा था तो थोड़ी सी रोक लग सकती है। आपको सूर्य के उपाय नहीं करने हैं, इसलिए सूर्य की रोशनी में बैठ के आप ओम महालक्ष्मी नमः या दुर्गा सप्तशती के पाठ कर सकते हैं। कुंभ राशि, पंचम भाव में बैठे सूर्य आपके सप्तम भाव के स्वामी बनते हैं और आपको विवाहित जीवन से सपोर्ट, व्यावसायिक जीवन से सपोर्ट मिल रहा था। अचानक कुछ मतभेद हो सकते हैं और आपकी बेचैनी बढ़ सकती है। बच्चों के साथ मतभेद नहीं करने हैं। अध्ययन पढ़ाई के बीच में अगर मन ना लगे, मार्ग आपके अवरुद्ध हो जाए वीज़ा वगैरह के भी, तब भी आपको विवाहित जीवन की ही सपोर्ट लेनी है या आपको अपने व्यावसायिक पार्टनर या बच्चों का ही सपोर्ट लेना है, इसलिए उनके साथ बिल्कुल अलमन ना करें और सूर्य के उपाय ना करते हुए आप हरे कृष्णा के जाप कर सकते हैं सूर्य की रोशनी में बैठ के। मीन राशि, चतुर्थ भाव में बैठे सूर्य थोड़ा सा समस्याएं दे सकते हैं हार्ट रिलेटेड वगैरह, लेकिन यहाँ पर अपने मित्र के घर हैं इसलिए ऐसी समस्या होगी नहीं आपको। और वो आपके षष्ठ भाव के स्वामी हैं, रोग स्थान के स्वामी हैं, आपके ऋण स्थान के, तो कोई कर्जा ना लें, कोई इस दौरान गलत लोगों से हाथ ना मिलाएं, कुछ ऐसा काम ना करें जिसमें आप बैंकिंग रिलेटेड व्यवहारों में गलती हो जाए, मामा पक्ष से अनबन हो जाए, ननिहाल से, या तबीयत खराब है तो डायग्नोज नहीं करवाया, उसको लाइटली लिया, ऐसा ना करें तो आपके सब काम सुचारू रूप से चलते रहेंगे। आप कर सकते हैं सूर्य के सारे उपाय जल चढ़ाना, गायत्री के पाठ करना या बारह नामों के जाप करना। आइए अब मैं आपको सूर्य के कुछ कॉमन उपाय बताती हूँ जो घर ही में हो सकते हैं। रोज सुबह उठकर अपने पिता के पैर छुएं या पिता समान लोगों के पैर छुएं। अपने अधिकारियों के साथ में जो आपके ऊपर बॉसेस हैं उनके साथ उलझे ना, उनको नम्रता से पेश आए। इसके अलावा सूर्य की रोशनी अपने घर में पूर्ण रूप से आने दें। जहाँ पर सूर्य की रोशनी आती है वो दरवाजे खिड़कियाँ खुले रखें। उस रोशनी में बैठ के अपने इष्ट देव की प्रार्थना करना और अपने पूर्णांग पर, अपने सर्वांग पर सूर्य की रोशनी लेना आपके लिए ये सबसे बेहतर उपाय है। इससे वैसे भी प्रैक्टिकली डी थ्री वगैरह मिलता है और वैसे भी सूर्य की अगर कोई कमी हो आपकी कुंडली में तो पूरी हो जाती है। इसके अलावा भी अपने दांतों का, आँखों का, स्पाइन का, स्कल का वगैरह ध्यान रखने के लिए एक्सरसाइज, योग, मेडिटेशन वगैरह करते रहें। याद रखें डी थ्री, कैल्शियम वगैरह की कमी ना हो, ऑस्टियोपोरोसिस वगैरह या स्पॉन्डिलाइटिस, स्लिप डिस्क वगैरह ना हो, इसके लिए सूर्य की रोशनी में बैठना और सूर्य की पूर्ति करना बॉडी में बहुत ज़रूरी होता है। साथ में सूर्योदय से पहले उठने से और सूर्य को जल चढ़ाने से सर्वोपरि उपाय हो जाते हैं। कहा जाता है, और ये मेरे साथ भी घटित हुआ है, कि मुझे किसी सात्विक व्यक्ति ने कहा था, बहुत छोटी थी मैं और तब मैं बड़ा रोया करती थी, तो उन्होंने कहा था कि तुम सूर्योदय से पहले उठा करो और सूर्य की अगवानी करके जब सूर्य उदित होने लगते हैं तो सूर्य को जल चढ़ाया करो, तुम कभी भी जीवन में रोगी नहीं। और वैसा ही हुआ मेरे साथ। मैंने कई वर्ष ये तपस्या की और मुझे उसका फल भी मिला। सूर्य की वजह से आपको इज्जत, मान, सम्मान, ओहदा सब कुछ मिलता है, इसलिए लाइटली ना लेके इन बातों को ध्यान से करें। सूर्य ग्रहों के राजा हैं और उनके आले दुआले सारे ग्रह घूमते हैं। सृष्टि ही सूर्य की वजह से है, इसलिए सूर्य को लाइटली ना लिया जाए। God bless you, take care and good bye. आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।
दिल का हाल सुनो मेरी मैया, सांसों की हाय दैया। दिल का हाल सुनो मेरी मैया, सांसों की हाय दैया। रूठी मुझसे मेरी बहना, रूठा मुझसे भैया।
जो मेरे विचारों में बहती है, जो नहीं हो करके भी है।
देखिए मुझे। चलो ख्यालों में ही सही, नींद न सही, जागती आंखों का सपना ही सही, झूम लेने दो, गा लेने दो, नाच लेने दो। ऐसे बॉडी को बोला जाता है कि आप रिलैक्स हो रहे हो, आप रिलैक्स हो रहे हो, वाकई में वो रिलैक्स हो जाती है। फिर आप अपने एक एक अंग को बोलिए, आपकी शिखा रिलैक्स हो गई, आपके बाल रिलैक्स हो गए, आपका माथा रिलैक्स हो गया, आपकी आंखें रिलैक्स हो गई, ऐसा मैसेज दीजिए। ये आपका शरीर है और आपकी बॉडी में मेडिटेशन जो है करने से पहले आपकी ये अवस्था होती है, जैसे आप सब अभी बैठे हो, यहां पर आपके कुंडलिनी शक्ति का निवास होता है जिसे गुदा द्वार कहते हैं।